आप सब्सक्राइब करते हूं आप सभी का गाउज अकेडमी के ऑनलाइन प्लेटकार्म पर और आप हम एक बड़ी विचितरी सी न्यूज यहाँ पर डिसक्स करने वाले हैं जिसमें आपको पता लगेगा कि भई गाए भेड और सुवरों की उपर लगने वाला है यहाँ पर क प्लाइमेट चेंज की दृष्टी से जो डेनमार कर रहा है यह काफी रिलेवेंट है वीडियो के एंड होते होते आपको समझ में आजाएगा कि क्यो मैं बात तर रहे हूं और क्यों हम इस प्लेट टॉम पर यहाँ पर इस न्यूस तो यहाँ पर डिसक्स कर रहे हैं समझ य कि यहाँ पर लेने वाले हैं तो हम यहाँ पर लेने वाले हैं हंड्रेड डॉलर टैक्स और इसका काफी जादा गुरोध हमें देखने मिल रहा है डैनमार्क में क्यों नहीं होगा अभी यह तो जीवन मतलब यह तो आयका स्रोथ है और ऐसे में डैनमार्क बोल रहा है कि यह यहां पर जादरेजीज को चब रहे हुआ कि करेंगे जादरी जो अपने शुना है और जितना भी यह में ऒर सीड़ों करते हैं उसके साथ रिलीज करते हैं CH4 विच मितन गय午 वार्मिंग तो एक बhorba छो भड़ी वचितर समस्या है carbon dioxide से भी जादा गंभीर है इस समय अगर हम बात करें तो मीथ हैं और यह बात यहां पर पहली बार नहीं की जा रही है इसके पहले भी एक hypothesis ने यहां पर यह बोला था कि अगर आप previous time पर चले जाएंगे तो जितने भी large dinosaur हैं स्पेसिफिकली अगर हम बात करें सौप और स्की तो यहां पर इन्हों ने प्लानिक में क्लाइमेट चेंज के लिए क्लाइमेट को गरम करने के लिए बहुत बड़ा योगदान दिया था वहीं अगर हम बात करें शाक्स जो की सेल्डम एब्जर्ब करती हैं एकस्पैल करती हैं गैसिस को काउज लाइक शीप अंगोट्स यह सभी रियूमिनान फामिली से बिलॉंग करते हैं जिनके चार स्टमक होते एक यूनिक डाइजिस्टिव सिस्टम होता और इसी की वज़े से आप बात करें तो यह मीथान प्र छीफटी से आप देखंगे तो यह लगाने वाला है कार्मन टैक्स जो कि मेजर सोर्स मेथन इमेशन काई यह यहां यहाँ पर क्यों किया गया है क्योंकि दैन्मार्क जिसकी पूरी पूरी अगर अगर आप नौमी की बात करें तो यह प्रण इंड्र्स्री और शायर के उप को 70% तक कम करना है 1990 के लेवल तक by 2030 और आप सभी को याद भी होगा कि जब हम इन सारी चीजों की बात करते हैं तो हमें Paris Agreement को यहाँ पर नहीं भूलना है ठीक है आला कि जब हम carbon dioxide की बात करते हैं तो यह typically यहाँ पर ज़ादा अटेंशन देखने के मिलता है climate change और हम नजर अंद कर सकता है वह भी चोटी मोटे टाइम पीरेट के लिए नहीं बीस साल की बहुत बड़े टाइम पीरेट के लिए कि लिए अप समय जब हम सिफ carbon dioxide carbon dioxide की बात करें और हम इसे निगलेक्त कर रहे हैं मीथ हैं वो छुपा उस्ताम है जो ग्रीन हाउस गैसे सो बढ़ा है जो क्ला इस तरीस की गए और फिर से बात की गए कि भई जो गाय है यहां पर यह लगभग 6.6 tons of carbon dioxide equivalent per year यहां पर मीथ हिन को release करते हैं और यही पर कारण है अगर आप देखिए सिफ एक काउ की बात की जा रही है जो 6 metric tons 6.6 tons carbon dioxide के बराबर यहां पर emission रिलीस कर रही है CH4 और रिलीस कर कि भई यहां पर क्या कर दिया जाएगा carbon tax लगाए जाएगा क्योंकि अगर हम 2022 की बात करें तो यहां पर इतनी गाय आपको देखने लिए मिल जाएंगी 14,84,370 गाय आपको Scandinavian countries में देखने मिल जाएगी और यह डाटा के वल 2022 का है मतलब अभी तक 2024 का टेटा यहां पर रिल माना जाता है लेकिन एक और सबसे बड़ा कारें इसका माना जाता है वो है live stock और यही पर अगर हम बात करें तो 32% human caused methane emission आपको यहां पर देखने मिलेगा क्योंकि हम जानवरों को लटी सीधी चीज़ा यहां पर खिलाते हैं अगर हम बात करें तो यहां पर live stock के कारवा आप देखेंगे तो एक लगातार methane gas बढ़ती जा रही है अगर आप live stock की बात करें तो 90% कहां से आता है जिस तरीके से उनकी digestion प्रोसेस है थ्रू फर्मेंटेशन अगर हम बात करें यह रिलीज करते हैं वो करते हैं थ्रू देयर का तरीका है जो प्रमेंटेशन का इनका प्रोसेस से जो इनके पेट में चार्ज आपको देखने मिलके उसकी तू यहां पर इनको अलाओ कर दिया जाता है कि वो सारी चीज़े भी डाजिस्ट कर सकते हैं जो बाकी जान्वा नहीं करते हैं उसके कारण यह बर्प करते हैं ज जो कि कारण दैनमाल बन जाएगा विश्वी की पहली कंट्री जो की का अगर दाएट चीज़े टेक्स लगाने वाला है एग्री कल्चर पर ठीक हम बात करें हैं लाइव स्ट्रॉक्स पर ऐसाद मूजी लाइन भी यहां पर पास कर चुका है जो की दो हजार पचीस से यहां तो कि यहां थोर्य हम बात करें हैं जिसका डॉलर मैं बात करें तो फॉर्टी तरीके से इसकी बरें हां पर तै की गए हैं ना दो कुछ्न इचान पर झाल जाएगा जिसका बात करें विए कि लिए ने कि तो थोड़ी सी पढ़ है कि यूथी तो हम ने च्छा क्यों कि आप सिंपलेस्ट हाइडर कारवन है जहां पर हमें क्यामिकल फ़र्मुला सी एच फोर यह हमें देखने के लिए मिल जाता है एक फ्लैमिल और वाइल यूस की जाने वाली गैस है जो की पावर्फुल ग्रीन हाउस गैस की रूप में हमें देखने मिलती है जिसका अगर हम यहां पर और फस्ट विंटी एर्स इंदी एक्टमोस्फेर आप समझें इसकी शम्ता कितनी अत्य देखे जिसे हम नजर अंदास करते जारे और यही कारण है कि डैनमर्क यहां पर टेक्स लगानी की बात करें जो सुनने में विचित लग रगा है लेकन अगर हम लॉजिकली बात करें तो काफी सही में यहां पर डैनमार्क के दौरा लिया गया है कॉमन सोर्सिस क्या है तो जैसा मैंने बताया आपको और नेचरल गर सिस्टम, अग्रिकल्टर अक्टिविटी सोल माईनी और लाइव स्टॉक वेस्ट हमें यहां पर देखनी के लिए मिल जगाता है बहुत सारी में इस्टॉड के गई है इस में पताचला है जिस है दि आपकि रुमिनान लाइट लॉट vaak सार्जन गरे जो की लग बल् 1 इंटेबर किछक आた अप्र प्रतेश्स्ट में ऑँसक्षार्टी तो मराद में इसते है अीं यहां एक शचक में अधरी, तो राइसब्रीज की नह इसने पर गास खाया पूड खाया फिर इस फो चीव करना चालू कर और इसके पेट में है भई चार प्रकार के चैनबर फ्रमेंटेशन का प्रसेस होगा फंजाए प्रोटोजोर और बाक्टिरिया के दवारा शुगर को कार्भो कार्भो हाइवेट्स में तोडा जाएगा और पर वालेट आलफाइस्टी ऐसे चार्बर नियॉकसाइड चीएजफ़ सब रिलीज होगा और चीएजफ़ दो जगे से यहां से गाय के पास से निकलेगा पहला तो जब यहां पर बर्प करेगी तो मुझे यह वापस निकलने वाला है ठीके सो यहां पर तूटा था ठीके यह वापस आएगा माउच से और दूसरा जो मैनियूर है जो वेस्ट है इसके थुभी CH4 वापस यहां पर एंवायरमेंट में रिलीज हो जाएगा अब आप समझे इस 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 कोई डिफिकल्ट तो अंडर्स्टैंड और यही पर कई लगता है कि कैसी पालतू की बाते की जा इनका यूनिक डाजिस्टिव सिस्टम है जैसे मैंने आपको बताया था जो कि इने वह चीजा भी खाने के लिए लाव करतेता है जो नौन डुमिनेंस नहीं हा सकते इनके पेच में हम बात करें तो चार कंपार्टमेंट होते हैं जहां पर यह स्टोर कर लेते हैं धीरी धीर आपने देखो गुषायर में खाली आराम से बैटी है जुगाली कर यह चीव करती जा रही है लगातार खाती जारी थोड़ी थोड़ी वेड़ी में खारी तो इसकी वज़े से यहां पर क्या होता है फूड यहां पर फर्मेंटेशन हो जाता है बैक्त्रिया फंजाइस वग कि गाय के लिए आप अच्छा खाना खिलाएं सो डैट इस तरीकी की अक्तिविटीज कर लोगी सो फार्मस का बहुत इंपर्टेंट रोल हमें यहां पर देखने के लिए मिल जाता है सो डैट यह एनिमल्स तो इक जादा नूट्रिशन फूट किला सकते हैं ठीकि और अल्ट हमारे एंवाइरमेंट में आती हैं सो इसके लिए जो इरिगेशन और ड्रेन फील्स है उन्हें दो से टीन टाइम के लिए अगर हम बात करें दूरिंग दा ग्रोइंग सीजन यहां पर इने इरिगेट करना और ड्रेन करना ज़रूरी है ता कि रिद्यूस किया चासा के कमेंट सेक्षिन ने जरूर बताये थांक यू और सी यू सुन